में एक टीस थी कि अयोध्या में काश भगवान राम का मंदिर बन गया होता तो क्या होता, और वह भी करके दिखा दिया। वह करके दिखाने वाले भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में और भारत के माननीय गृह मंत्री जी के नेतृत्व में अयोध्या विवाद का समाधान होने के साथ साथ राम जन्मभूमि पर भगवान राम के भव्य मंदिर के शिला कार्यक्रम को आगे बढ़ाने और भव्य मंदिर के निर्माण कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से हर भारतीय गौरव की अनुभूति करता है। और भाइयों बहनों, ये तब संभव हो पाया जब भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता लगा, एक एक कार्यकर्ता ने एक एक जन को जाति, मत और मजहब की दीवारों को तोड़ करके, सामाजिक विघटन की उन दुष्प्रवृत्तियों को परास्त करके, दंगाइयों को पूरी तरह मात देते हुए जब एक एक कार्यकर्ता ने उस समय मेहनत की, तब भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व की सरकार दूसरी बार केंद्र में और 2017 में उत्तर प्रदेश में आ पाई। और आज भारतीय जनता पार्टी दुनिया के सबसे बड़े राजनीतिक दल के रूप में तो है ही। भाइयों बहनों, 2022 के चुनाव के पहले फिर से संगठनात्मक ढांचे को एक बार फिर से फौलादी भुजाओं के साथ आम जन के साथ संवाद बनाने की दृष्टि से आह्वान करने के लिए आज माननीय गृह मंत्री जी का आगमन लखनऊ में हुआ है। अवध प्रांत के कार्यकर्ताओं से उन्होंने संवाद के अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया और उनका पहला कार्यक्रम अवध क्षेत्र से जुड़े हुए आप सभी कार्यकर्ताओं के साथ हो रहा है। भाइयों बहनों, अवध प्रांत हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की पावन जन्मभूमि अयोध्या भी इसी प्रांत के अंदर आता है और अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिर के निर्माण कार्य को और नई बनती हुई अयोध्या को हर भारतीय आज गौरव की दृष्टि से देखता है, पूरी गरिमा के साथ देखता है और अयोध्या आगमन के लिए अपना सौभाग्य भी तलाशता है। आज के इस अवसर पर जब माननीय गृह मंत्री जी का लखनऊ में आगमन हुआ है, स्वाभाविक रूप से अवध क्षेत्र के कार्यकर्ता इस दृष्टि से सौभाग्यशाली हैं कि मेरा परिवार भाजपा परिवार के इस लक्ष्य को हम लोग आने वाले समय में कितनी तेजी के साथ इस लक्ष्य को प्राप्त करने में अपना योगदान देते हैं। आज इसीलिए क्षेत्र की इकाई, जिले की इकाई, मंडल की इकाई, सेक्टर शक्ति केंद्र प्रमुख और बूथ से जुड़े हुए सभी पदाधिकारियों का आगमन यहां पर हुआ है। हम लोग अगले एक सप्ताह के अंदर दीपावली के भव्य आयोजन के साथ जुड़ेंगे। दीपावली के इस भव्य आयोजन के साथ संपर्क का एक कार्यक्रम और अयोध्या का दीपोत्सव का कार्यक्रम तो अपने आप में और भी अनुपम होगा। पूरा देश और पूरी दुनिया अयोध्या के दीपोत्सव के आयोजन को देखेगी। उस समय इससे पहले प्रत्येक उस परिवार को जो मेरा परिवार भाजपा परिवार इस लक्ष्य के साथ जुड़ना चाहता है, उन्हें जोड़ने के लिए आज हम सब यहां पर माननीय गृह मंत्री जी के नेतृत्व और मार्गदर्शन में एकत्र हुए हैं। हम विश्वास के साथ कह सकते हैं, जो लक्ष्य संगठन ने तय किया है उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप सभी पदाधिकारी और कार्यकर्ता माननीय गृह मंत्री जी के मार्गदर्शन में प्राण प्रण से जुट करके एक समय सीमा के अंदर हर परिवार को भाजपा परिवार के साथ जोड़ने के लिए कार्य करेंगे। इस विश्वास के साथ मैं आज के इस अवसर पर अवध प्रांत के कार्यकर्ताओं के साथ संवाद के इस कार्यक्रम में माननीय गृह मंत्री जी का फिर से लखनऊ की भूमि पर हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री जी। अब जिस कार्यक्रम में आज हम सबका अवसर प्राप्त हुआ है रहने का, इस सदस्यता अभियान शुभारंभ के लिए मैं संजय राय जी से निवेदन करता हूं कि रिमोट बटन लेकर के आ जाएं। मैं माननीय गृह मंत्री जी से निवेदन करूंगा कि आज की इस सदस्यता का शुभारंभ रिमोट बटन दबा करके प्रारंभ करेंगे और जोरदार एक बार हम सभी तालियों के साथ में स्वागत करेंगे, अभिनंदन करेंगे।
माँ की करुणा का भाव मिले, पिता के जैसा दुलार, हो भाई जैसा रक्षा का भाव, बहन के जैसा हो प्यार। आओ जुड़े और नए रिश्ते, उनको मजबूत बनाए, हर एक साथी मिलकर नया सुधार लाए। प्रदेश के हर कोने में गूंजे यही पुकार, मेरा परिवार भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार। जिसके सर पर छत न थी उसका पक्का मकान बनाया, जिसकी थाली में रोटी न थी उसको मुफ्त अनाज दिलाया, कर्ज में डूबे हर किसान का कर्ज माफ करवाया, उसको सम्मान दिलाया, सुरक्षित बेटी शिक्षित बेटी एक नया नियम अपनाया। प्रदेश के हर कोने में गूंजे यही पुकार, मेरा परिवार भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार। गरीब का बीमा इलाज मुफ्त कर आयुष्मान चलाया, हर घर बिजली हर घर पानी यही अपना लक्ष्य बनाया। इस अद्भुत परिवार को हमने और बड़ा बनाना है, संकल्प कर हम आगे बढ़े करें और अभी विस्तार। प्रदेश के हर कोने में गूंजे यही पुकार, मेरा परिवार भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार।
मिस कॉल कीजिए 7505 403 403 पर।
आज नवीन सदस्यता के इस अवसर पर माननीय गृह मंत्री जी के हाथों ऐसे 5 नए सदस्यों को सदस्यता कार्ड दिया जाएगा। ऐसे दीनानाथ श्रीवास्तव जी जो लंबे समय तक राज्य लोक सेवा अधिकरण के सदस्य रहे हैं, ऑल इंडिया जजेस एसोसिएशन के कार्यकारी अध्यक्ष रहे, उनको मैं आमंत्रित करता हूं, वो मंच पे आए। और ऐसे सुश्री अंजलि चौधरी जो हमारी युवा बीटेक की छात्रा हैं, वो भी सदस्य बन रहे हैं। ऐसे हमारे श्रीमती दीपा माइकल जी जो सदस्यता ग्रहण कर रही हैं, ये हमारे ऑफ डॉन बॉस्को कॉलेज के 20 वर्ष तक प्रबंधक रही। ऐसे हमारे अंतर्राष्ट्रीय टेनिस खिलाड़ी श्री आनंद प्रकाश गुप्ता जी आज सदस्य बनेंगे। और हमारे अंशिम द्विवेदी जी जो हमारे डी फार्मा के छात्र हैं, पांचों माननीय गृह मंत्री जी के हाथों सदस्यता का कार्ड ग्रहण करेंगे। एक बार जोरदार सभी तालियों की गड़गड़ाहट के साथ इनके नए सदस्यता के कार्ड के साथ अभिनंदन करेंगे। माननीय गृह मंत्री जी के हाथों से कार्ड प्राप्त करते हुए ऐसे हमारे सभी नवीन सदस्य यहाँ खड़े हो जाइए। हमारे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी आनंद प्रकाश गुप्ता जी को कार्ड देते हुए माननीय यशस्वी गृह मंत्री जी। ऐसे हमारे अंशिम द्विवेदी जी हैं जो डी फार्मा के छात्र हैं और ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार की युवाओं की नीतियों के साथ में प्रभावित होकर के सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। सभी का आज भाजपा परिवार, मेरा परिवार भाजपा परिवार में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन है, वंदन है। अजी मैं माननीय गृह मंत्री जी से फिर निवेदन करूंगा कि मोदी 11 ऐप का अनावरण करने की कृपा करें माननीय यशस्वी गृह मंत्री माननीय अमित शाह जी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बन रहा है आज का भारत, नया भारत। आशाओं से भरा आज का भारत कर रहा है नई उम्मीदें। जन जन की इन उम्मीदों को पूरा करने में जुटी है भाजपा। इसीलिए उत्तर प्रदेश समेत पूरा देश एक स्वर में कह रहा है, फिर एक बार भाजपा, हर बार भाजपा, बार बार भाजपा। और अब आप मोदी 11 के माध्यम से बन सकते हैं भाजपा के इस विकास यात्रा के पहिए। मोदी 11 से जुड़ने के लिए डाउनलोड कीजिए मोदी 11 ऐप। मोदी 11 ऐप प्रत्येक कार्यकर्ता अथवा समर्थक के लिए एक मंच है जिसमें भाजपा सरकार की नीतियों और संदेश की जानकारी एक स्थान पर मौजूद है। ऐप के माध्यम से आप संदेश अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ रोजाना Facebook, Twitter, Instragram अथवा व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। मोदी 11 ऐप पर सक्रिय होकर आप बन सकते हैं ऐप के VIP सदस्य और विभिन्न क्विज खेलों में भाग लेकर जीत सकते हैं ऑफिशियल नमो मर्चेंडाइज।
मोदी 11 ऐप का प्रयास है भाजपा के कार्यकर्ता, समर्थक और सभी प्रशंसकों को एक मंच प्रदान करना, जिससे वो भाजपा के जन कल्याणकारी कार्यों और देश निर्माण की यात्रा में सहभागी बने। आज ही डाउनलोड कर रजिस्टर करें मोदी 11 ऐप।